हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे हल्का फुल्का कम तेल में बना हेल्दी नाश्ता जो घर के ही सामानों से बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कप सूजी ली है। सूजी मोटी या बारीक कोई सी भी आप ले सकते हैं। इसको हमें यहाँ पर पीसना है। यहाँ पर हम एक जार लेंगे और सूजी को जार में हम डाल देंगे। इसमें हम एक चौथाई कप दही डालेंगे। दही थोड़ी खट्टी है, तब भी आप इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर हमने पाँच से छः चम्मच दही को लिया है। इसमें आधा कप पानी डालेंगे, इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसमें एक चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी डालने से ये नाश्ता मीठा नहीं होने वाला है, ब्रेड की तरह फूला फूला बनकर तैयार होगा। दो चम्मच यहाँ पर हमने तेल को डाला है और ये बहुत ही मुलायम सा, सॉफ्ट सा बनता है। सभी चीज़ों को हम डालकर पीस लेंगे तो यहाँ पर हमारा बारीक सा पेस्ट बनकर तैयार हो गया। अब इस पेस्ट को हम जो है मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे और जार में हम आधा कप पानी को डालकर अच्छे से घुमा के इसमें निकाल लेंगे। फिर हम यहाँ पर एक चम्मच ज़ीरा को ऐड करेंगे और एक चौथाई चम्मच इसमें हमने सोडा डाला है। सोडा डालने से हमारा नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट और फूला स्पंजी बनकर तैयार हो जाएगा। और इसको अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने एक कप सूजी ली है और एक कप हमने यहाँ पर पानी को ऐड किया है, यानी आधा कप हमने पहले पानी लिया था और आधे कप जार में हमने डालकर उसको हिलाकर अच्छे से इसमें ऐड कर दिया है। तो यहाँ पर हमारा एक कप सूजी में और एक कप पानी हमने इसमें डाला है और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमारा बैटर बनकर रेडी हो गया है। तो यहाँ पर हम एक प्लेट ले लेंगे, इसको हम चारों तरफ ऑयल लगा लेंगे जिससे हमारा नाश्ता बढ़िया से निकल आए। तो यहाँ पर हमें प्लेट को खाली रखना है, यानी थोड़ा सा ही हम इसमें डालेंगे और हमारा बैटर बच भी गया है। तो यहाँ पर हम छोटे-छोटे से कटोरियाँ ले लेंगे और उसमें हम अपने बैटर को डाल देंगे और इसको अच्छे से हिलाकर सेट कर लेंगे। तो गैस पर हम एक कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई में एक ग्लास हम पानी को डाल देंगे, उस पर हम एक स्टैंड रखेंगे और गैस को हम फुल ऑन कर लेंगे, यानी पानी को अच्छे से हम गर्म कर लेंगे। उसमें हम अपनी प्लेट को रख देंगे और इसको हम कवर कर देंगे।
स्टैंड के ऊपर हम अपनी प्लेट को रख देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम 15 से 20 मिनट तक इसको स्टीम कर लेंगे। यहाँ पर इसको में ढक्कन पर होल दिख रहा है, इसको भी हम कागज़ या किसी चीज़ से इसको बंद कर देंगे। यहाँ पर अच्छे से इसको स्टीम कर लेंगे। अब यहाँ पर पंद्रह मिनट हो गए हैं तो चलिए चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमने छुरी से चेक किया है तो आप देख सकते हैं कि छुरी हमारी बहुत क्लीन सी निकली है। तो यहाँ पर हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। तो यहाँ पर हमने दूसरा बैच रखा है, जिसमें हमने कटोरियों में इसको सेट कर दिया था। तो यहाँ पर हम अपने मिर्च को जो है स्प्रिंकल कर देंगे और थोड़ा सा नमक को स्प्रिंकल कर देंगे इस पर। और इसको ढककर पंद्रह मिनट तक हम धीमी आंच पर इसको अच्छे से स्टीम कर लेंगे। और यहाँ पर हम, हमारी प्लेट ठंडी हो चुकी है तो इस पर हम मिर्च को स्प्रिंकल कर देंगे और नमक को भी स्प्रिंकल कर देंगे। और यहाँ पर हमारा बहुत ही अच्छे से नाश्ता सेट हो चुका है। तो चलिए कटोरी वाला भी हमारा पंद्रह मिनट हो गए हैं तो इसको भी चेक कर लेते हैं। तो इसमें भी हमारी टूथपिक जो है क्लीन सी आ रही है तो इसको भी हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर आप छुरी की मदद से साइड से इसके किनारे को निकाल लीजिए तो ये बहुत ही आसानी से निकल आएगा। और यहाँ पर हमने कट के निशान लगा लिए थे, उस पर ही हम इस पर कटिंग कर लेंगे या और यहाँ पर आप चार पीस की जगह छः पीस या आठ पीस भी कर सकते हैं। आप इसको कई तरह से भी कट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने चार पीस बनाकर तैयार किए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा हमारा फूला फूला और स्पॉन्जी सा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए इसको टेस्टी सा लुक देने के लिए इसको थोड़ा सा हम तेल में शैलो फ्राई कर लेंगे और ये बहुत ही अच्छा सा बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर गैस पर हम रखेंगे एक पैन और उसमें हम एक चम्मच ऑयल डाल देंगे और अब हम इस नाश्ते को हम अपने इसको सेक लेंगे। तो यहाँ पर हमें उलट पुलट कर अच्छे से सेकना है। तो यहाँ पर हम अपने जितना भी हमारा नाश्ता का पैन में आएगा, उतना ही हम नाश्ते को सेक लेंगे और इसको एक तरफ़ से क्रिस्प होने तक सेकेंगे, फिर फिर इसको दूसरी साइड हम पलट लेंगे। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पर दोनों साइड सीख चुके हैं तो इसको अब हम निकाल लेते हैं।
अब यहाँ पर हमने जो कटोरियाँ में सेट किया था नाश्ता, वो भी ठंडा हो गया है, उसको भी हमने निकाल लिया है और उसको भी हम यहाँ पर तल लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, यानी एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद इनको हम अच्छे से पलट लेंगे और अपनी करछी से थोड़ा सा ऊपर को ऑयल डाल लेंगे, जिससे ऊपर भी हमारा ऑयल अच्छे से लग जाए और इसको हम इस तरीके से पलट लेंगे। तो दोनों साइड बहुत अच्छे से क्रिस्प सा हो जाएगा ये नाश्ता। और ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी होता है क्योंकि ये बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार होता है और ये बच्चों को आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं या आप सुबह के ब्रेकफास्ट में भी ये नाश्ता बनाकर खा सकते हैं। तो ये तो आपको ध्यान ये देना है इस नाश्ते को बनाने के लिए जितनी हमारी सूजी थी उतना ही हमारा पानी होना चाहिए, तभी ये परफेक्ट नाश्ता बनकर तैयार होगा। और आप स्टीम करने के बाद में इसको बिल्कुल ठंडा होने के बाद ही इस नाश्ते को निकालें, तभी ये नाश्ता आपका बहुत अच्छा सा तैयार हो जाएगा बनकर। आपको रेसिपी हमारी कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हमारे चैनल पे आप अगर नए हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।